क्या कहते हैं आपके सितारे? क्या कहती है ग्रह नक्षत्रों की चाल? क्या कहती है आपके किस्मत की लकीरें? कैसे दूर होंगे संकट और आएगा आपके जीवन में उजाला, खुलेगा आपके भाग्य का पिटारा।
जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे। दर्शकों, मैं DrSanjayRShastri अपने YouTube channel, Facebook page DrSanjayRShastri में आपका स्वागत, वेलकम करता हूं। दर्शकों, मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं आने वाले 22 अप्रैल 2023 को अक्षय तृतीया, और अक्षय तृतीया हम क्यों मनाते हैं इसके बारे में मैं बात करना हूं। इसके बहुत बड़े-बड़े महत्व हैं और हमारे हिंदू शास्त्रों में अनेक कथाएं इससे जुड़ी हुई हैं, लेकिन मैं सिर्फ आपको उन घटनाओं का एक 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 लाइन में, अ, चर्चा करने वाला हूं जिससे आपको पता चल जाए कि अक्षय तृतीया हम मनाते क्यों हैं। पहले तो ये जानना हमारे लिए ज़रूरी है कि अक्षय तृतीया क्या है। अक्षय तृतीया अपने आप में एक बहुत बड़ा मुहूर्त है, ये बहुत बड़ा दिन है जो अपने आप में एक सिद्ध मुहूर्त माना जाता है। इस दिन हम कुछ भी करें वो बहुत अच्छा होता है हमारे लिए। इस दिन सबसे बड़ी बात है सूर्य भगवान की उपासना, माँ गंगा की उपासना, अपने गुरुजनों की पूजन, साथ ही साथ वृंदावन में भगवान कृष्ण की उपासना, या यूं समझिए जगन्नाथ पुरी में जाकर के भगवान जगन्नाथ की उपासना, किसी तरह की उपासना आपको करना, ये सब अक्षय बन जाता है। क्योंकि इन जितने में ही मैंने नाम गिनाए इनसे कहीं ना कहीं अक्षय तृतीया की घटनाएं जुड़ी हुई हैं। इसलिए दर्शकों बने रहिए मेरे वीडियो के साथ और अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा, जिसमें मैं एक-एक टॉपिक घटनाओं पर लूंगा और आपको बताऊंगा कि अक्षय तृतीया का महत्व क्या है और क्यों मनाना चाहिए। दर्शकों, एक काम जरूर करिएगा, वीडियो देखते देखते वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप जरूर जाकर के अपना विचार जय श्री कृष्ण जय श्री राधे के रूप में जरूर रखिएगा। अगर आपको कोई विशेष प्रश्न करना हो तो आप प्रश्न भी रख सकते हैं साथ ही साथ, और जय श्री कृष्ण जय श्री राधे जरूर लिखिएगा। अक्षय तृतीया, और हाँ, अगर आप पहली बार मेरे वीडियो के साथ जुड़े हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा और लाइक भी जरूर करिएगा। पसंद नहीं आए तो अनलाइक करिए, तो मुझे अच्छा लगेगा कि आप मेरे साथ जुड़े हैं। ये अक्षय तृतीया 22 अप्रैल 2023 को आ रहा है। इस दिन अगर आपको महत्वपूर्ण बातों में मैं बात करूं तो ब्रह्मा जी के पुत्र अक्षय का, अक्षय कुमार का आज ही का अर्थ पर यानी कि पृथ्वी पर अवतरण हुआ था, जिसके कारण अ-, अक्षय कुमार उनका नाम पड़ा, जिनकी कोई भी मारने वाला उनको नहीं था और वो अजेय थे। दूसरा कारण रहा था महाभारत का युद्ध इसी दिन समाप्त हुआ था और द्वापर युग की भी समाप्ति, एक तो महाभारत का युग, युद्ध समाप्त हुआ और साथ ही साथ परीक्षित राजा बने, और जब परीक्षित अंतिम राजा थे द्वापर युग के, और जब उनकी समाप्ति हुई और उसी उन्हीं के साथ साथ द्वापर युग का भी समाप्ति हुआ और इसी दिन से कलयुग प्रारंभ हुआ था, उसके दूसरे दिन से, इसलिए इसका एक अपने आप में बड़ा महत्व माना जाता है। एक और बात, आप देखिए, स्वस्थ रहने के लिए आप भोजन करते हैं और भोजन माँ अन्नपूर्णा से मिलता है। ये अक्षय तृतीया के दिन ही माँ अन्नपूर्णा का अवतरण इस धरती पर हुआ था और माँ अन्नपूर्णा आई और संपूर्ण सृष्टि में सभी के पेट की भरने की साधन माँ अन्नपूर्णा से हुई। तो आपको इस दिन माँ अन्नपूर्णा की पूजन जरूर करना चाहिए। अर्थात अपने भोजन को जब आप भोजन करते हैं तो राइट हैंड में जल लेकर के आप अपने थाली को एक बार घुमा करके और जल नीचे छोड़ करके और उस जल को रिंग फिंगर से हाथ लगा करके अपने माथे को लगा करके और फिर भोजन करना चाहिए। ये दिन आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। साथ ही साथ मैं एक बात करूं तो इसी दिन भगवान परशुराम जी का जन्म हुआ था, अवतरण हुआ था। भगवान परशुराम जो अजेय थे, कहा जाता है कि अठारह अठारह बार भी क्षत्रियों से विहीन कर दिए थे अर्थ को, इतने बलशाली। इनका जन्म इसी दिन हुआ था और इसलिए भी अक्षय तृतीया का हम लोग महत्व मानते हैं। भगवान कुबेर जो लक्ष्मी के मैनेजर हैं, पीए हैं माता लक्ष्मी के, कुबेर जी, भगवान कुबेर, उनका खजाना जो वापस मिला था इसी दिन मिला था और इसीलिए अक्षय तभी कहा जाता है कि माता लक्ष्मी को अगर आपके घर तक लाना है तो आपको कुबेर देव की पूजन करना चाहिए। तो अक्षय तृतीया पर आपको स्पेशल अगर विशेष कुछ करना चाहते हैं तो भगवान कुबेर का पूजन जरूर करिएगा। पूजन करने से आपके घर में उस दिन जो भी धन मिलेगा किसी ना किसी रूप में कुबेर भगवान प्रसन्न होते हैं और वो धन कभी समाप्त नहीं होता। उससे आप जीवन में बहुत कुछ कर सकते हैं, क्योंकि कुबेर को खजाना इसी दिन उनको वापस आया था। माँ गंगा भगीरथ के द्वारा, माँ गंगा के द्वारा, माँ गंगा को जब धरती पर लाया गया तो ये अक्षय तृतीया ही था जिस दिन माँ गंगा प्रकट हुई थी और प्रकट होकर के पूरे जितने भी सगर के पुत्र थे उनको मुक्त किया था इस अर्थ से। तो माँ गंगा की उपासना इस दिन करना क्या चाहिए आपको? इस दिन गंगा जल अगर आपके घर में हो तो गंगा जल आप अपने एक छोटे से पात्र में रखिए। पात्र में रख करके माँ लक्ष्मी का पूजन करने के बाद, कुबेर देवता का पूजन करने के बाद उस गंगा जल का छिड़काव पूरे घर में आपको कर देना चाहिए।
उस दिन जो भी आप करेंगे आपके घर से नेगेटिव वाइब्स अपने आप समाप्त हो जाएगा, कोई भी नेगेटिव वाइब्स नहीं रहेगा, एक पॉजिटिव वातावरण बनेगा और घर में प्रेम और सौहार्द सभी परिवार के बीच में बना रहेगा। तो ये काम अक्षय तृतीया के दिन जरूर करिएगा, माँ गंगा इस दिन आई थी इसलिए। साथ ही साथ आपको एक विशेष काम, सूर्य भगवान ने इसी दिन पांडवों को अक्षय पात्र यानी कि पार, द्रौपदी को अक्षय पात्र दिया था। अक्षय पात्र का अर्थ था कि भोजन उसमें सब एक बार भोजन बन जाए और अनलिमिटेड लोग उससे भोजन कर सकते थे, लेकिन भोजन समाप्त नहीं होता था। और यही घटना एक बार आती है कि द्रौपदी भोजन बना करके बर्तन साफ कर रही थी और वहां पर दुर्वासा ऋषि दुर्योधन के द्वारा भेजे गए, तो उसमें एक चावल चिपका हुआ था और एक ही चावल से आ, आ, सर्वात्मा तृप्यताम, कृष्ण ने कहा कि सर्वात्मा, भगवान कृष्ण का सर्वात्मा तृप्यताम, और एक चावल को खा करके कृष्ण ने कहा, और उसके बाद वो पूरा भंडारा भर गया और दुर्वासा ऋषि लोग इत्यादि आए और वहां पर उनका अपने आप पेट भर गया वो एक चावल के कारण। तो अक्षय पात्र उसी दिन सूर्य भगवान ने दिया था। इसका मतलब क्या है, ध्यान से समझिएगा। अगर आप स्वस्थ होना चाहते हैं, आप सुखी होना चाहते हैं, तो आपको उस दिन सतनजा, सात तरीका के का जो अन्न होता है वो आपको दान जरूर करना चाहिए। सात तरीके का दान हो, दाल हो गया या सात तरीका का कोई अन्न हो गया, ये आपको जरूर दान करना चाहिए। अगर दान नहीं कर सकते तो एक एक मुट्ठी सात तरीके का अन्न लेकर के चिड़ियों को खिला के आना चाहिए, जो आपके लिए स्वास्थ्य का लाभ देगा और घर में अन्नपूर्णा की कृपा बनी रहेगी, कभी कोई कमी नहीं होगी। साथ ही साथ एक और बात, तीर्थंकर ऋषभ देव जी का जो अवतरण है इसी दिन इस धरती पर हुआ था, जो भगवान के तेरहवें ऋषभ देव जी आए थे और उसी दिन से इनका मेन महत्व माना गया है। और उसी समय में अगर अगर बात करें तो वृंदावन के बांके बिहारी मंदिर में जो धाम का जो कपाट है ये विशेष रूप से इसी दिन विशेष रूप से खोला जाता है और भगवान के दर्शन होता है। इस तरह से शंकराचार्य ने इस अक्षय तृतीया पर जब उनको चार धाम की स्थापना करनी थी तो अक्षय तृतीया पर एक स्तोत्र का उन्होंने लिखित किया और स्तुति किया था, जिसका नाम था कनक धारा स्तोत्र। कनक धारा स्तोत्र ऐसा था जब भगवान शंकर शंकराचार्य के पास कोई भी धन नहीं था जिससे वो चार मठ बना सके, उनका संकल्प था, तो उन्होंने एक स्तोत्र लिखा जिसका नाम था कनक धारा स्तोत्र। और कनक धारा स्तोत्र ऐसा था जिसमें लिखा गया था, अंगम हरे पुलक भूषणमाश्रयन्ति भृंगांगने व मुकुलाभरणम तमालम अंगे कृताखिल विभूतिरापांग लीला मांगल्यदास्तु मम मंगल देवताया। इस मंत्र से ये पूरा, इसमें जितने भी पाठ थे उन्होंने रात के 12 बजे से लेकर सुबह 4 बजे तक इस पाठ को किया था। और ऐसा कहा जाता है कि साक्षात लक्ष्मी प्रकट हुई थी और लक्ष्मी ने अपने हाथों से सोने के सिक्के का बारिश किया था और उससे उनका चार धाम शंकराचार्य ने बनाया था। ये वही दिन था।
तो इस दिन आपको करना क्या है, आपको मैं बताऊं कि अगर आप इस दिन अक्षय तृतीया के दिन कुछ करना चाहते हैं तो रात को 12 बजे से लेकर सुबह 4 बजे तक आपको कनक धारा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। इस दिन साक्षात लक्ष्मी घर में आती हैं और लक्ष्मी आकर के हमारे जीवन में हर चीज को परिपूर्ण कर देती हैं। तो दर्शकों, ये कुछ घटनाएं थी जो मैंने आपके साथ इस वीडियो में शेयर किया। आप मेरे वीडियो के साथ बने रहिए और अंत तक वीडियो जरूर देखिएगा और देख करके और सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा और जय श्री कृष्ण लिखना मत भूलिएगा। नमस्कार।